अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे उर्दू के हरूफ ऐन और गैन। अभी तक हमने पढ़ा था ज़ोई तक, अलिफ से ज़ोई तक। आज पढ़ेंगे हम ऐन गैन। शाबाश। चलो हम शुरू करते हैं। हरूफ ऐन, इस हरूफ को हम क्या बोलते हैं? ऐन। ऐन से ऐनक, इसको क्या बोलते हैं? ऐनक। ऐन से ऐनक। आप देखेंगे ये ऐन हम कैसे लिखते हैं। देखो यहाँ पे, यहाँ पे जो ये डॉट्स दिए गए हैं इनको हम ट्रेस करेंगे, फिर हम देखेंगे ये एन कैसे लिखते हैं। शाबाश शाबाश। इसको बोलते हैं हम एन, यानी ये कैसे हमें लिखना होता है, ऐसे जैसे आप सी लिखते हैं ना, छोटा सा सी बनाना है ऊपर से, फिर बड़ा सा सी बनाना है, तो बन गया एन। अब गैन, हरूफ गैन, इसको क्या बोलते हैं? गैन। गैन भी बराबर एन की तरह होता है, लेकिन इसके ऊपर से एक नुक्ता होता है, यानी एक डॉट होता है। गैन से गुब्बारा, गैन से गुब्बारा। गुब्बारा किसको बोलते हैं आप? यहाँ पे दिया है, हाँ, बलून को। तो आप देखेंगे ये कैसे लिखते हैं, ये भी बराबर एन की तरह लिखना है, लेकिन इसके ऊपर से एक नुक्ता होता है। देखो, छोटा सा सी, फिर बड़ा सी बनाएंगे, बन गया गैन, ऊपर से एक नुक्ता। यहाँ पे एक और बार लिखेंगे, छोटा सी बड़ा सा सी बनाएंगे, ऊपर से एक नुक्ता डालेंगे, बन गया गैन। हरूफ एन, एन से ऐनक, हरूफ गैन, गैन से गुब्बारा। मुझे उम्मीद है आप सबको समझ में आया होगा। अल्लाह हाफिज़।